Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आ गई हूं फिर से अर्ली मॉर्निंग जो लेकर आती हूं आपके पर्सन की क्या currentfeelings हैं, क्या करंट एनर्जीज हैं आपको लेकर, आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है उसको लेकर। साथ में ये भी देखेंगे कि क्या वो आपकी तरफ बढ़ने के लिए कोई एक्शन लेंगे या एक्शन लेने की सोच रहे हैं, ये चीज़ें भी हम देखेंगे। tarot से, ओशोज से देखेंगे आपके पर्सन की क्या currentfeelings हैं इस समय पे, इस वक्त आपको लेकर, और tarot से देखेंगे कि आपकी तरफ बढ़ने का क्या कोई वो एक्शन ले रहे हैं, लेने की सोच रहे हैं, ये सब चीज़ें देखेंगे। ठीक है गाइज, एक जनरल और एक कलेक्टिव रीडिंग है तो आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल नहीं है। timeless reading होगी, जब भी आपके सामने आएगी आपके लिए ये तभी से एप्लीकेबल हो जाएगी। मैरिड और अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि आपके पर्सन इस वक्त आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है उसके बारे, बारे में उनका इस समय पे क्या विचार है, ये चीज़ देखते हैं। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या है मेरे व्यूअर्स के पर्सन की करंट एनर्जीज इस वक्त उनको लेकर। गाइड कीजिए, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या करंट एनर्जीज है मेरे व्यूअर्स के पर्सन की इस वक्त उनको लेकर। देखते हैं क्या क्या आया है गाइस। यहाँ पे आया है patience, innocence, new vision, outsider, the burden. Clarify भी करेंगे हर कार्ड को, ठीक है। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या करंट एनर्जीज है मेरे व्यूअर्स के पर्सन की इस वक्त में। यहाँ पे आया है द लवर्स, वेरी नाइस। देखिए गाइस, मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है सबसे पहली चीज़ कि आपके पर्सन इस समय पे जिस भी सिचुएशन में हैं, जिस भी जगह पे हैं, ये अपने आप को बेहद ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे हैं। ये अपने आप को एक तरह से एक जेल में जैसे कोई पर्सन होता है ना, उस तरह से अपने आप को फील कर रहे हैं। और इन्हें कहीं ना कहीं ये चीज़ें लग रही हैं कि ये जो जिस जगह पे इस समय पे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ इनके साथ ऐसा हो रहा है, यानी कि ये सिर्फ अपने आप को ही स्टक हुआ हुआ, अपने आप को ही बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। ये ये चीज़ें दिमाग लगाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं कि ये यहाँ से निकल सकते हैं, बल्कि उसकी जगह ये ये ज़्यादा सोच रहे हैं कि मैं अकेला रह गया, मैं अकेली रह गई, मैं अकेले बंद हो गया। इस तरह से ये अपने आप को ज़्यादा फील कर रहे हैं।
ऐसा मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसके अलग मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि ये ना किसी चीज़ का बेहद ज़्यादा बर्डन ले रहे हैं। पहली चीज़, या तो ये किसी चीज़ का बर्डन ले रहे हैं या इनके ऊपर किसी की बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियाँ हैं, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं और ये उस ज़िम्मेदारी को, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को उठाते उठाते अब पूरी तरह से थक गए हैं, पूरी तरह से हार गए हैं, स्टिल ये काम कर रहे हैं। तो मैं अगर इन दोनों कार्ड्स को मिलाकर बोलूँ तो गाइस मुझे ये दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन इस समय पे जिस भी जगह पे है ना, ये वहाँ पर बहुत ज़बरदस्ती, बहुत अपने आप को पुश करके काम कर रहे हैं और ये अपने दिल से वो काम नहीं कर रहे हैं। लोगों द्वारा इनसे वो काम कराया जा रहा है, लोगों द्वारा इन्हें जिम्मेदारियाँ दी जा रही हैं जिसे ये बर्डन की तरह लेकर कर रहे हैं। ये चीज़ मुझे दिखाई दे रही है। ये ना किसी का बेइंतहा वेट कर रहे हैं, पेशेंस बनाए हुए हैं। दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो ये चाहते हैं कि ये जो इनकी जो हालत हुई पड़ी है इस समय पे, इस चीज़ से निकलने का ये पेशेंस बना रहे हैं कि हाँ एक समय आएगा ये फाइनली निकल जाएंगे इस स्टक एनर्जी से, इस जिम्मेदारी से। दूसरा ये भी हो सकता है कि ये यहाँ पर बहुत पेशेंसली आपका इंतज़ार कर रहे हैं अपने प्यार का, जो इनकी तरफ खुद से बढ़ जाए। तो यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती हैं, क्लैरिफाई करेंगे, ठीक है। पर ये बेइंतहा मुझे इंतज़ार करते हुए नज़र आ रहे हैं। ये उसके अलग गाइस बेसिकली ना चाहते हैं कि अब ना इनका ये जो जिम्मेदारियां हैं, इनकी जो सिचुएशन है, अब ये पलट जाए। मतलब ये इस सिचुएशन को ना अब बर्डन की तरह देख रहे हैं और अब ये चाहते हैं कि मैं इस एनर्जी को या इस सिचुएशन को ना नए तरीके से देखूं, ताकि मुझे ये चीज़ें या तो सही लगने लगे या मुझे कोई और रास्ता मिल जाए। इनका इस समय पे ये मानना है, ये सोचना है। उसके अलग गाइस ये इस समय पे ऐसा भी सोच रहे हैं आपके पर्सन कि मैं जो मेरे साथ हो रहा है, मेरी मेरे साथ मेरी हालत जो ख़राब हो रही है, मेरा आ, मतलब ये अपने आप को उन चीज़ों के लिए निर्दोष मान रहे हैं। इन्हें ये लग रहा है कि मेरी कोई गलती नहीं है, फिर भी मुझे इतने ज़्यादा दुख दर्द, इतना स्टक एनर्जी में, इतने बर्डन में रहना पड़ रहा है। यानी कि कहीं ना कहीं ये अपने आप को निर्दोष मान रहे हैं यहाँ पर, और इन्हें ऐसा लग रहा है कि मेरे कुछ ना करने के बावजूद भी मुझे इतना स्टक रहना पड़ रहा है, इतनी जिम्मेदारियाँ उठानी पड़ रही हैं और बहुत ज़्यादा पेशेंसली सिचुएशन को डील करना पड़ रहा है। इनको इस समय पे ऐसा फील हो रहा है। आपके मामले में ये अभी भी फीलिंग्स रखते हैं, ऐसा नहीं है कि आप इनके माइंड से, इनके दिल से निकल गए हो। आपके, आप इनके दिल में आज भी रहते हो। इन्हें समय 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 पर आपकी भी यादें आती रहती हैं। इन्हें समय समय पे लगता है कि आप इनकी तरफ बढ़ जाओगे, चीज़ें सही हो जाएंगी। उन चीज़ों के मामले में ये बेहद बेहद ज़्यादा पेशेंस बनाते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं और पेशेंस को क्लैरिफाई करते हैं कि और किस चीज़ का ये बहुत पेशेंसली वेट कर रहे हैं।
गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन इस समय पे किसका बहुत पेशेंसली वेट कर रहे हैं। देखो गाइस, ये आया है चेंज का कार्ड। डेफिनेटली ये चाहते हैं कि इनकी जो लाइफ में इस समय पे तूफान आया हुआ है ना, ये चेंज हो जाए, ट्रांसफॉर्म आ जाए, ये चेंज हो जाए, सिचुएशन चेंज हो जाए। जो इन ये अभी लोगों को जिस नज़रिए से देख रहे हैं वो इनकी दृष्टि चेंज हो जाए, क्योंकि यहाँ पे न्यू विज़न भी आया है। यानी कि ओवरऑल बोलूँ तो अब ये इन ये जो इनकी लाइफ इस समय पे चल रही है ना, ये इस लाइफ से अब निकलना चाहते हैं, इस सिचुएशन को चेंज करना चाहते हैं, फिर चाहे उसके लिए इन्हें ही क्यों ना चेंज होना पड़े। ये चीज़ मुझे दिखाई दे रही है, ठीक है। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन इस समय पे किसको इतना ज़्यादा निर्दोष मान रहे हैं, इनोसेंस मान रहे हैं। देखिए गाइस, बेसिकली ये मान रहे हैं अपने आप को निर्दोष। इन्हें ये लग रहा है कि मेरे ना कुछ करने के मतलब मैं, मैंने ऐसा कुछ गलत नहीं करा है। इनका इस समय पे ये मानना है कि मैंने कुछ गलत नहीं करा है, इन सब चीज़ों में मेरा कोई दोष नहीं है, फिर भी मैं अकेला रह गया हूँ या अकेली रह गई हूँ, फिर भी लोग मुझसे दूरियाँ रख रहे हैं, डिस्टेंस बना रहे हैं, या मुझे लोगों से दूर रहना पड़ रहा है, जबकि मैं सब चीज़ों में निर्दोष हूँ, इसके बावजूद मैं यहाँ पे इंतज़ार कर रहा हूँ या कर रही हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि चीज़ें सही हो जाएं, चेंज हो जाए, और फिर भी मैं अकेला हूँ या अकेली हूँ। यानी कि ओवरऑल बोलूँ तो ये इस समय पे अपने आप को निर्दोष समझते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। किस चीज़ का ये बर्डन ले रहे हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए किन चीज़ों का बर्डन ले रहे हैं। एग्जॉशन। देखो गाइस, बेसिकली क्या हो रहा है ना आपके पर्सन के साथ, ये अब ना थक गए हैं। मतलब इनके साथ हो गया है कि ये पेशेंस करते करते तो थक ही गए हैं, ये इस जिम्मेदारियों को उठाते उठाते भी थक गए हैं। ये शायद मैंने आपसे पहले भी बोला था, लेकिन इनके साथ ये हो रहा है कि ये बेसिकली ना ऐसा सोच रहे हैं कि मैं ना अब और नहीं लड़ सकता या लड़ सकती। यानी कि हो सकता है आप लोगों के बीच में पास्ट में काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े हुए हों, या आपने इन्हें मनाने की कोशिश करी हो, इन्होंने अपनी बात आपसे मनवाने की कोशिश करी हो, जो भी है, लेकिन ये अब वो बात मनवाने के मामले में भी अपने आप को थका हुआ महसूस कर रहे हैं और इनको ये ल-, ये लग रहा है कि अभी मैं गिव अप कर दूं। मतलब मैं इनके दिमाग में आ रहा है कि अब चीज़ें ना गिव अप कर देनी चाहिए, क्योंकि अब चीज़ें ना बहुत बर्डन की तरह मेरे ऊपर आ रही हैं। तो ये ओवरऑल बोलूँ तो अब ये थक गए हैं और इसीलिए ये बेइंतहा बर्डन फील कर रहे हैं। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए इस समय पे ये किन चीज़ों को नई दृष्टिकोण से देख रहे हैं, न्यू विज़न की तरह देख रहे हैं।
गाइस देखो, ये बेसिकली ना आपको एक नए दृष्टिकोण से अब देख रहे हैं। शायद पास्ट में आपके ऊपर इन्होंने कोई ब्लेम लगाया था, अपनी बात आपसे मनवाने की कोशिश करी थी और उस समय पे ये आपको ऐसा सोच रहे थे कि आप इनकी बात नहीं मान रहे हो तो आप ऐसा गलत कर रहे हो। इनको ये चीज़ें लग रही थी आपके मामले में, लेकिन अब इन्हें आपको ही ये ऐसा देख रहे हैं कि आप ना एक्चुअली में कॉन्फिडेंट हो गए हो, आप इस समय पे इंडिपेंडेंट हो गए हो। ये आपको ही एक नए दृष्टिकोण से देखते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। इन्हें कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि आप ना अब इनके साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने के मूड में नहीं हो। जो इन्होंने आपके सामने कंडीशंस रखी थी या आपने इनके सामने रखी थी, उन मामले में अब आप कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करोगे। अब आप चाहते हो कि अगर आप आ, मेरी जो मैं डिज़र्व करती हूँ वो देने के लिए आप तैयार हो तो आप इनकी तरफ बढ़ोगे। यानी कि ओवरऑल मैं बोलूँ तो ये अब आपको एक नए तरीके से, एक नए फॉर्म में देखते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। कल तक ये आपको सेंसिटिव हो, केयरिंग हो, मदरली फिगर हो, मतलब इस तरह से एक आ, मतलब मासूम हो, उस तरह से देख रहे थे, लेकिन आज ये आपको दूर से वही कॉन्फिडेंट, वही इंडिपेंडेंट, वही एक्सपेक्टेशंस के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, उस नज़रों से देखते हुए नज़र आ रहे हैं। यानी कि इन्होंने आपके प्रति जो इनका दृष्टिकोण था ना, वो इनका पूरी तरह से बदल गया है। उसके अलग इन्हें ये भी दिखाई दे रहा है दूर से कि आप ना सेल्फ लव करने में बिलीव रखने वाले हो गए हो, कि अपने आप को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए दूसरे बंदे के बजाय। ये आपको अब ऐसे नज़रिए से भी देख रहे हैं और शायद इसी वजह से भी ये बर्डन ले रहे हैं कि इन्हें ये लग रहा है ना कि आप वो नहीं रहे हो, आप बहुत बदल गए हो पहले से। आउटसाइडर को क्लैरिफाई कीजिए, क्यों ये अपने आप को स्टक महसूस कर रहे हैं? आउटसाइडर को क्लैरिफाई कीजिए। <laughs> देखो गाइस, बेसिकली आपके पर्सन का हो रहा है, ये अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं और ये हील हो नहीं पा रहे हैं। जब ये एक ही जगह पे घुटे घुटे हुए बैठे रहेंगे, एक ही जगह पे अपने आप को स्टक महसूस करेंगे, तो कैसे ये अपने आप को हील कर सकते हैं? आप खुद सोचिए। ये इनका ये हो रहा है, ये अपने आप को अकेला भी महसूस कर रहे हैं, दिल से ये अपने आप को अकेला महसूस कर रहे हैं, फाइनेंशियली लॉस हो रहा है ये ऐसा महसूस कर रहे हैं, और फिर ये सोच रहे हैं कि मैं हील हो जाऊंगा या हो जाऊंगी, तो ये कैसे हो सकता है? बेसिकली ये इस समय पे उस एनर्जी में हैं जहां ये खुद हील नहीं हो पा रहे हैं और इसी वजह से ये अपने आप को स्टक महसूस कर रहे हैं। इस समय पे आपके पर्सन का दिल ना बिल्कुल जख्मी हुआ पड़ा है, ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। द लवर्स को क्लैरिफाई कीजिए यूनिवर्स, लवर्स को क्लैरिफाई कीजिए।
थंडरबोल्ट। देखो गाइस, आपका इनकी लाइफ से जाना यानी कि इनकी पूरी दुनिया का हिल जाना है। इस समय पे ये बेसिकली आपके जाने की वजह से अपनी लाइफ में एक तूफ़ान सा महसूस कर रहे हैं, दर्द महसूस कर रहे हैं। इन्हें ये लग रहा है कि मेरी लाइफ इस समय पे पूरी तरह से उजड़ी पड़ी है, मेरी लाइफ में बहुत बड़ा तूफ़ान आया हुआ है, कोई स्टेबिलिटी नहीं है। मेरी जो नींव जो स्टेबल होनी चाहिए थी आज की डेट में वो तो पूरी तरह से हिली पड़ी है, स्पेशली लव लाइफ को लेकर, रिलेशनशिप को लेकर। और ये इन्हीं चीज़ों की वजह से भी ना काफ़ी ज़्यादा स्टक, काफ़ी ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं। और ऊपर से ये आपको देख भी अलग नज़रिए से रहे हैं, तो इन्हें कोई गुंजाइश नहीं लग रही कि कोई इनका मैटर जो है वो सही हो जाएगा। इसीलिए और ज़्यादा अपने आप को अकेला कर रहे हैं, अपने आप को इस रिश्ते की रिस्पॉन्सिबिलिटी अब इनके कंधों पे आ गई है ऐसा फील कर रहे हैं। और ये नहीं कर पा रहे हैं कुछ भी, तो इस वजह से और ज़्यादा ना परेशान होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। ठीक है, ये तो इस समय पे इनकी करंट एनर्जीज़ हैं। देखते हैं कि क्या इस परेशानियों से निकलकर आपके लिए कोई एक्शन लेने की भी सोच रहे हैं या इन्हीं परेशानियों में डूबे रहने की ही इनका इरादा है। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए व्यूअर्स के पर्सन क्या कोई एक्शन लेंगे इनकी तरफ या नहीं। मेरे व्यूअर्स की तरफ क्या ये कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे? गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, ये शेयरिंग का card and queen of wands card दोनों सेम होते हैं। डेफिनेटली इन्हें ये लग रहा है अब आप ना अपनी एक्सपेक्टेशंस के मामले में इनसे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करोगे। जो आप डिज़र्व करते हो आप वही इनसे अब चाहते हो, अदरवाइज़ आप नो के मूड में हो, आप ऐसा सोच रहे हो, इनके दिमाग में आपके लिए यही चल रहा है। व्हील ऑफ फॉर्च्यून, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे ये। पेज ऑफ सोर्ड्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या कोई एक्शन लेंगे। दो कार्ड्स खुल गए मेरे पास, knight of swords and nine of cups. मुझे यहाँ पे आप लोगों के बीच में एज गैप भी दिखाई दे रहा है गाइस। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे व्यूअर्स की तरफ। गाइड कीजिए यूनिवर्स। <laughs> देखो गाइस, इन्हें ये तो समझ में आ रहा है अच्छे से, दो बार आपके पर्सन की एनर्जीज में द टावर का कार्ड आ गया है कि इनकी दुनिया हिल चुकी है। गाइड कीजिए। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे ये। तो फूल, वेरी नाइस। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या ये कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे? किंग ऑफ कप्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स, एक कार्ड और दीजिए। क्या मेरे व्यूअर्स के पर्सन इनकी तरफ कोई एक्शन लेंगे या नहीं लेंगे? गाइड कीजिए। Six of cups, bottom of the deck ten of wands. Definitely ये इस समय पे ये तो समझ गए हैं कि इस रिश्ते की पूरी की पूरी जिम्मेदारी मेरे कंधों पे है। अगर मैंने अभी कोई स्टेप या कोई एक्शन नहीं लिया ना तो ये रिश्ता मेरे हाथ से चला जाएगा, मेरी दुनिया उजड़ जाएगी। ये डेफिनेटली ऐसा इस समय पे सोच रहे हैं गाइज। देखिए एनर्जीज यहाँ पे सभी आ गई हैं। यहाँ पे वॉन्ड्स, सोर्ड्स हो गया, पेंटिकल्स हो गए और एंड कप्स हो गए, तो सभी एनर्जीज यहाँ पे आ गई हैं। देखो गाइस, सबसे पहली बात, आपके पर्सन को इस समय पे ना आपकी जो पर्सनालिटी इस समय पे चेंज हुई है ना, यानी कि आप क्वीन ऑफ पेंटिकल्स थे, मदरली नेचर थी आपकी, दूसरे को पैम्पर करते थे, उनके लिए बहुत ज़्यादा अटैच्ड थे, रोते थे, इमोशनल थे, और अभी सडनली चीज़ें चेंज हो गई हैं, आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो गए हो। तो ये चीज़ें तो उन्हें समझ में आ रही हैं कि अब ना आप पूरी तरह से बदल गए हो। तो इनकी लाइफ में सबसे बड़ा तो टावर मोमेंट यही है कि आप जो पहले थे ना वो चीज़ें अब इन्होंने खो दी हैं, आप पूरी तरह से अब बदल गए हो, ठीक है। दूसरा, इन्हें ये लग रहा है कि इस समय पे आप अपनी ग्रोथ पे ज़्यादा काम कर रहे हो, अपने पैसों पे, अपने आप पे, अपने कंफर्ट जोन में बैठे हुए हो, इन्हें ऐसा भी आपके बारे में लग रहा है। ये आपको इस समय पे with this page of swords card बहुत ज़्यादा स्पाई कर रहे हैं, आपके ऊपर इनकी नज़रें पूरी तरह से गड़ी हुई हैं और ये बेसिकली देख रहे हैं कि आप ना कर क्या रहे हो या आप इस समय पे चाहते क्या हो। इन सब चीज़ों के विषय में इस समय पे इनके दिल में बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी मुझे दिखाई दे रही है। मतलब इनके साथ गाइज ऐसे हो रहा है जैसे ये बादल है ना चारों तरफ, तो ये आपके ऊपर ना बादलों की तरह मंडरा रहे हैं, उस तरह से है। ये एक मक्खी की तरह आपके चारों तरफ भिन भिनियाना चाहते हैं, उस तरह से इनकी एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। यानी कि ये ना अब चाहते हैं आपका साथ, ये मुझे मेन दिखाई दे रहा है। और इन्हें ये चीज़ें समझ में आ गई हैं कि इस रिश्ते की ज़िम्मेदारी अब मेरे ऊपर ही है, क्योंकि आप अब किसी कॉम्प्रोमाइज़ के मूड में नहीं हो, आप अपने एक्सपेक्टेशंस को किसी भी हालत में उन चीज़ों को उनसे कोई भी आप मतलब ये समझ रहे हैं कि आप ना जो डिज़र्व करते हो बस उसी पे ही इनके साथ कोई डील करोगे, अदरवाइज़ नहीं करोगे। तो ये भी इन्हें समझ में आ रहा है, इसीलिए नहीं लग रहा है आप पूरी तरह से बदल गए हो।
आपको, आपके लिए क्या फीलिंग्स रखते हैं, ये बेसिकली आपके लिए फीलिंग्स रखते हैं guys with this king of cups card. ये आपको बताना चाहते हैं कि ये आज भी आपसे इमोशनली अटैच्ड हैं, आज भी आपके लिए फीलिंग्स रखते हैं और आज भी आपके साथ न्यू बिगनिंग करने के मूड में हैं, ये आपसे ऐसा बता रहे हैं। और उसके अलग ही आपको ये भी बता रहे हैं और इनफैक्ट इनका एक्शन भी यही मुझे दिखाई दे रहा है कि ये ना आपकी तरफ यही बताने के लिए आएंगे और वो भी बहुत इंटेंसिटी से। ये कार्ड बहुत पैशन को बताता है, इंटेंसिटी को बताता है। कोई अनएक्सपेक्टेड पर्सन, जैसे आपने अब ये उम्मीद छोड़ दी है कि ये मेरे साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा, मेरे, मेरी जो उम्मीदें इससे हैं ये पूरी नहीं करेगा या करेगी, तो वही person with this knight of swords card आपकी तरफ बढ़ेगा। इसका क्या होगा गाइस, ये जो आपकी तरफ बढ़ेंगे ना तो ये डेफिनेटली बढ़ेंगे तो, लेकिन ये ना आपसे बहुत चुभी हुई बातें करेंगे। क्या दिल में रखते हैं वो आपको बिल्कुल भी नहीं बताएंगे। ये आपको सिर्फ और सिर्फ लड़ लड़ाई करेंगे, आपसे झगड़ेंगे। मूड इनका आपके साथ रीयूनियन करने का है, मूड इनका रिकन्सिलेशन करने का है, लेकिन स्टिल ये आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होके दिखाएंगे, इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता उस तरह से दिखाएंगे, लॉजिक्स पे चलते हैं ये उस तरह से आपको दिखाएंगे ताकि आपको ऐसा इनके अंदर आपके लिए क्या है ऐसा फील ना हो जाए, ताकि इनका ईगो ना हर्ट हो जाए, इसीलिए आपको ऐसा दिखाएंगे। सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड बताता है कि ये डेफिनेटली आपकी तरफ ना पुरानी बातों को, जो भी आपके बीच में हुआ है ना, उन चीज़ों की बात भुलाने की बात करेंगे आपसे कि चलो पास्ट की बातें भूल जाते हैं और नई शुरुआत करते हैं। इनका एक्शन मुझे यही दिखाई दे रहा है गाइज। मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि ये ना इस समय पे आपके लिए ऐसा सोच रहे हैं कि आप ना, आपका इस समय पे लक आपके साथ है, आप जो चाहते हो आपको वो मिल रहा है और इनका लक अभी इनके साथ नहीं है, इन्हें ऐसा भी आपके प्रति लग रहा है, ठीक है। ये बेसिकली आपकी तरफ इनका एक्शन मुझे यही है कि कोई अनएक्सपेक्टेड पर्सन अपनी फीलिंग्स आपको बताने के लिए आएगा, लेकिन वो आपकी तरफ कोकोनट की तरह ही आएगा, बाहर से बेहद ज़्यादा सख्त और अंदर से बहुत ज़्यादा आपके लिए फीलिंग्स हैं, रीयूनियन करना चाहेगा, आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहेगा, पुरानी चीज़ों को भुलाने की कोशिश करने के लिए कहेगा, क्योंकि इसे समझ में आ गया है आपका जाना इसकी लाइफ से, इसकी लाइफ में तूफान आना है। नाइट ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई कीजिए यूनिवर्स, बताइए। नाइट ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई कीजिए।
देखो ये आपके सामने जो आएंगे ना गाइस, ये आपके साथ आएंगे तो जो भी आपके बीच में परेशानियां चल रही हैं ना, उन चीज़ों को ख़त्म करने, और चाहेंगे कि अब ना रीयूनियन ही हो जाए, मतलब आपको लेकर ही जाएं, आपके साथ ही रहें, उस तरह से ही इनका मतलब पहले से ही सोच कर आएंगे ये चीज़ें कि अब रीयूनियन ही करेंगे, क्लियर कट वे में अब बस रीयूनियन मतलब करेंगे, क्लियर कट वे में बात, लेकिन करने के लिए रीयूनियन ही आएंगे, न्यू बिगनिंग ही करने आएंगे, बस तरीका इनका थोड़ा गलत होगा यहाँ पे, ये चीज़ मुझे मेन दिखाई दे रही है। चलिए मेजर अरकाना से और देख लेते हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए, गाइड कीजिए यूनिवर्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स। देखो द टावर का कार्ड तीसरी बार आपकी रीडिंग में आया है। गाइस देखो, आपका इनकी लाइफ में ना होना, इनकी लाइफ में तूफान का होना है। ये चीज़ें ना ये समझ गए हैं कि मेरी इस समय पे पूरी दुनिया उजड़ी पड़ी है, टावर मूवमेंट मेरी लाइफ में आया हुआ है, मेरी नींव हिली हुई है, इनका ऐसा मानना है। द एम्परर का कार्ड आया है, डेफिनेटली आपकी तरफ एक पूरा अपने अधिकार से आएंगे कि भाई आप मेरे हो, और आपकी तरफ रीयूनियन के, रिकन्सिलेशन के लिए आएंगे। बेसिकली आपको ये पूरे अधिकार से, अथॉरिटी से आपके पास आएंगे कि आपके साथ ही मुझे रहना है, और चीज़ों को भूल जाते हैं, न्यू बिगनिंग कर लेते हैं, रिकन्सिलेशन कर लेते हैं, वापस से इस रिश्ते में एक न्यू जर्नी स्टार्ट करके देखते हैं। ये इस तरह से ऑफ़र लेकर आपकी तरफ आएंगे। एंजल्स आपसे क्या कहना चाहती हैं, आप लोगों के बीच में जो भी ये रिश्ता है, जो भी ये सिचुएशन चल रही है ना, उसके विषय में एंजल्स आपसे क्या कहना चाहती हैं। रिकंसिडर, आपसे बोला जा रहा है आपको ना इन सब चीज़ों को फिर से रिकंसिडर करना चाहिए, मतलब आपको सोचना चाहिए मुझे जाना चाहिए इस पर्सन के साथ या नहीं, ये तो आ गया लेकिन इसका कहीं यही तो नहीं रवैया रहा। ये चीज़ें आपको रिकंसिडर करनी चाहिए। नॉट द राइट टाइम, आप, आपसे बोला जा रहा है अभी समय सही नहीं है, अभी आपको शायद और वेट करना पड़ सकता है। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। इफ़ यू बिलीव, अगर आप विश्वास करते हो ना गाइस तो चीज़ें सब सही हो जाएंगी। सारा खेल ही आपके विश्वास का, आपके खुद के पॉजिटिव रहने का है। अगर आप विश्वास करोगे तो चीज़ें सही हो जाएंगी, और विश्वास ही नहीं है तो फिर तो सब चीज़ें बेकार ही हैं। सक्सेस, सफलता आपको बिल्कुल मिलेगी, जो आप डिज़र्व करते हो वो आपको मिलेगा, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। लेकिन अभी आपसे बोला जा रहा है अभी थोड़ा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, ऐसा आपसे बोला जा रहा है, क्योंकि अब आपको अपने, अम, जो आप डिज़र्व करते हो उससे आपको अगर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है तो आपको यहाँ पे इंतज़ार करना पड़ेगा, ऐसा आपसे बोला जा रहा है। तो ये थी मेरी रीडिंग गाइस। आई होप आपको आज की मेरी ये रीडिंग पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट करी हो। अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है, आपसे रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मुझे बताना और मेरे इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा, ताकि इसी तरह से और अच्छी अच्छी रीडिंग्स और अच्छे अच्छे टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, tata, bye bye.